नमस्कार दोस्तों, नई जानकारी के साथ। जानकारी क्या, ये तो एक प्रकार से खिंचाई है सरकार की। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। थोड़ा बहुत सरकार की खिंचाई भी तो कर लें। सरकार क्या, नेताओं की खिंचाई है। ये हमारे देश की बहुत बड़ी विडंबना है। अनपढ़ कहीं ऊपर जाके बैठ जाते हैं, उसके नीचे आईएएस ऑफिसर और ब्यूरोक्रेट कितने दुनिया भर के लोग काम करते हैं, जिनके दिमाग बहुत ज़्यादा चलते हैं। इन्हीं के दिमाग के चलते नेता लोग अपना काम कर लेते हैं। नेता कितने अच्छे होते हैं, वेलफेयर आपको देते हैं, यही तो सोचते हैं ना हम लोग कि वेलफेयर हमको देते हैं, पर सारा कुछ अपने झोली में भरते हैं। देखो, एक नेता विधायक बन जाता है, पाँच साल उसके लिए कमाई के पूरे साधन हो जाते हैं, हैं? उसके बाद क्या करता है वो? पाँच साल के बाद जब अगर वो रिटायर हो जाएगा, समझ लो कि वहाँ से रिटायर हो गया और उसको पेंशन मिलती है पाँच साल में। एक फौजी बेचारा पंद्रह साल अपने घुटने रगड़ता है, फिर भी उसको सोच वही नियम बना देते हैं कि बोला पेंशन दें या नहीं दें। क्या देख रहे हैं मोदी जी? वैसे तो सुधार ला रहे हैं, बहुत कुछ सुधार ला रहे हैं, कोई सुधार नहीं है, ये सुधार थोड़ा होता है। उसके बाद वही मिडिल क्लास फौजियों से या किसी मतलब बाकी लोगों से वोट भी मांगना है, बोला हमने ऐसा कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, क्या कर दिया? कुछ भी नहीं किया। अगर एक विधायक पाँच साल करके उसके बाद दोबारा विधायक बन जाए, दस साल हो गए, दस साल में उसको डबल पेंशन है। एक फौजी पंद्रह साल नौकरी करके आएगा घर वापस, फिर डीएससी में नौकरी करता है तो उसको अगर पंद्रह साल नहीं होते हैं तो उसको पेंशन नहीं मिलेगी, लेकिन अगर पांच बार का विधायक है तो पांच पेंशन उसको मिलेगी, ऊपर से बंगला, गाड़ी, सारा कुछ।
पेंशन रिटायर होने के बाद भी उसको बंगला मिलता है। एक फौजी को क्या मिलता है? क्या तादाद में ज़्यादा है इस वजह से ऐसा होता है? आज की डेट में हमारे जो देश में है, इन फौजियों से भी ज़्यादा, कहीं ज़्यादा नेता हैं जो एक एक बार विधायक बन के घर बैठे हैं और दबा के सुविधाएँ ले रहे हैं। पर उन फौजियों को क्या, जो अपनी दिन रात कोई शहीद होके भी आ जाता है, उसका भी कोई आगे देखने वाला कोई नहीं। पाँच साल में एक विधायक अपनी इतनी जो भी उसकी एसेट है वो जीरो से शुरू करता है, पाँच साल में वो करोड़ों का मालिक बन जाता है। पर फौजी वही पंद्रह साल रगड़ के उसके बाद मुश्किल से ज़्यादा से ज़्यादा क्या आएगा, तीस लाख रुपए आएगा। वो भी अपनी जिम्मेदारी पूरी कर कर के, करने के बाद भी वो इस स्थिति में नहीं पहुंच पाता है बेचारा। और नेताओं को देखो, ये अपने हिसाब से ऐसे नियम बना देते हैं कि उनके लिए सारा कुछ है, बाकी नेताओं के लिए सारा कुछ है, सारी सुविधाएं हैं, पर जो आम पब्लिक है, जो देश के सुरक्षाकर्मी हैं, उनके लिए वो अपने उन उनके पैसे काटने के लिए नियम बना देंगे, उनकी सुविधाएं काटने के लिए नियम बना देंगे। एक नेता को पालने के लिए कम से कम फौज के पच्चीस सिपाही, अगर एक नेता को पालना इतना भारी पड़ता है जितना एक फौजी पच्चीस सिपाही सिपाही को पाल सकते हो। फौज कम करो, अभी देखो एक लाख फौज और कम करने के लिए खबर आ गई है, क्योंकि नेताओं को पालना है ना। नेताएं तो नेता तो इस देश के भविष्य हैं। फौजी को क्या भविष्य है? उसको क्या यूज़ करो और यूज एंड थ्रो समझ लो, यूज़ करो और थ्रो करो। जो सुविधाएं थोड़ी बहुत देनी थी वो भी अब धीरे धीरे दीमक की तरह काटने लगे हैं।
मेरे विचार में ये सब तो बहुत गलत है। या तो तुम नेताओं को भी ऐसा करो, तुम अगर तीन बार विधायक रहते हो तभी जाके पंद्रह साल पूरे होते हैं तुम्हारे, उसके बाद तुमको पेंशन मिलेगी। या फिर फौजियों का भी ऐसा ऐसा कर दो, उनको पेंशन तो दे दो कम से कम। नेता कहाँ से आए हैं? क्या क्या जब जबकि उनके एसेट इतने हो जाते हैं, एक नेता बनने के, एक विधायक बनने के बाद वो इतना तो कमा लेता है, कमा क्या लेता है, वो तो लूट लेता है, समझ लो। कौन सुधारेगा? आम पब्लिक की जो आवाज़ है उसको तो दबा दिया जाता है। बहुत सारे आंदोलन ये वो, अभी देखो करीब एक साल होने जा रहा है, फौजी लोग जंतर मंतर ये वो कहाँ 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 वो लोग धरने दे रहे हैं। किसी मीडिया ने कभी उसको आगे नहीं लेके आए, क्योंकि पैसा देना पड़ेगा, फिर नेताओं के लिए बचेगा नहीं ना, घोटाला करने के लिए बचेगा नहीं ना पैसा। हम सभी अंधभक्त हैं, मोदी जी मोदी जी बहुत कुछ कर रहे हैं देश के लिए, हाँ कर रहे हैं, मुझे भी मालूम है कर रहे हैं, पर क्या कर रहे हैं? हमारी मैन पावर को नष्ट कर रहे हैं, हमारी इच्छा शक्ति को कम कर रहे हैं। देश देश जो अग्रसर है, आगे बढ़ रहा है, उस उसमें सेंध लगा रहे हैं। अगर अगले पाँच साल और आ गए तो आम पब्लिक तो क्या ही कहने, फिर गरीब तो थोड़ा ऊपर हो ही जाएगा, क्योंकि गरीबों के लिए बहुत सारे कल्याणकारी योजनाएँ लानी पड़ती हैं। ये सब इंटरनेशनल प्रेशर भी होता है, पर जो थोड़ा बहुत भी हैं उन लोगों के लिए कुछ भी नहीं। आज के लिए इतना काफ़ी है। अगर आपको जानकारी ये सही लगी है, ये कमेंट आपको अच्छे लगे हैं, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पर शेयर करके, ताकि हर लोगों को ये जानकारी पता हो। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर के बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Thank you.